मैं 36 गड़ बीजेपी का पोस्टरवार जारी है बीजेपी ने कॉंग्रस पर एक और काटून जारी किया है महिला सशक्ती करण्ट से जुड़े मुद्दे पर कॉंग्रस को घेरा कॉंग्रस का रिकार में महिला अपमान का काटून बनाया था सोशल मीजिया प्लाट्फॉर्म एक्स पर एक काटून शेयर किया बीजेपी ने काटून में लिखा कॉंग्रस में होता था महिलाओ का अपमान बीजेपी में मिला सुरक्षा और सम्मान नकसलियों के पुनरवास के लिए 36 गर सरकार तेजी से काम कर रहे एक कहना है डेपिटी सीम विजेशर्मा का कहा कि सरकार की योजनाव का फाइदा उने मिले ताकि कोई और नकसली जबू ना पाए इसके लावा पांच लाग के नामी वर्टुधारी महिला नकसली को अरेस्ट किया गया है दस नकसलीों में सरेंदर किया है टेपेटी सीम ने कहा कि बीजेपी सरकार आने के बाद नकसलीों के खिलाब अभ्यान में पेजी आई है कहा कि कोई बद्धूक लेकर देश की अखंडता को चोट पहुचाएगा तो उसे बर्दाश्ट नहीं किया जाएगा भाजबा की सरकार में बहुत इस्पष्ठ बहुत इस्पष्ठ है आप सरकार को कह लें आप नेता को कह लें सब कुछ कह लें देश की एकता खंडता पर भाजिपात नहीं सहपाती है। देश में कोई आराजटता फैलाए, कोई देश को विभाजित करने की बात करें, देश पर कोई आवाद उठाए, सवाल उठाए, ये नहीं सहा जाएगा। बात होगी, निर्णय होगा, नहीं ओजराए होगी, सब परन्तु कोई बंदूक लेकर के देश के स्वाभिमान को चोड़ कोचाने की कोशिश करेगा, तो ये नहीं सहा जाएगा। विपक्ष अपनी घबराहट दिखा रहा है, आपको ध्यान लगाने से कौन रोक रहा है। पर दे दिया है, प्रदेश, बीजेपी, मीडिया प्रभारी आशीश अगरवाल ने कहा कि हिंदुत्व से आपत्ती के कारण कॉंग्रस समाप्त होती जा रही है, और ध्यान से आपत्ती से कौंग्रस आगे भी समाप्त होगी। उन्होंने कहा कि लक्ष्मन सिंग कुछ विश्यों पर तो राष्ट्र और सनातन के साथ खड़े होए हैं, जिनका स्वागत है। तो जिस तरह से हिंदुत्व से आपत्ती के कारण कॉंग्रस समाप्त होती रही, अब ध्यान से आपत्ती से कौंग्रस आगे भी समाप्त होगी। मैं लक्ष्मन जी का स्वागत करता हूँ, कम से कम कुछ विश्यों पर तो वो राष्ट और सनातन के साथ खड़ा होना बेहतर समझते हैं। सागर मामले में सियासत जारी है। दिगुजर सिंग ने आगे लिखा कि भूपेंदर सिंग ने दबंगई और फिल्मी अंदार्ज में उन्हें समझाया। पर उसी दन हमाई मुकमनती जी से बात हुई थी तो उन्हें का के अब अंदा सामरों के वो नौकरी दे देंगे बश्ची को। तो अब इस से ज़्यादा और सरकार क्या करेंगे। अब इस से ज़्यादा और सरकार क्या करेंगे। कि टिस देखने से ज़्यादा से वो नौकरी देखने से लिए थकार क्या अंदास झाल झाल